नमस्कार, SILK TV देख रहे हैं आप। देश और दुनिया की तमाम छोटी बड़ी खबरों के साथ मैं हूं आपके साथ विकास कुमार। आइए फटाफट अंदाज में करते हैं खबरों की शुरुआत। आईएनएस स्कैम मामले में पी चिदम्बरम से पूछताछ की ईडी को मिली इजाजत, एनसीपी नेता प्रफुल्ल पटेल को समन जारी। हरियाणा में चुनावी सभा में गरजे प्रधानमंत्री मोदी, कहा पाकिस्तान को दिए जाने वाले पानी रोकेगा भारत। चुनावी सभा को संबोधित करते हुए पीएम मोदी ने कांग्रेस पर साधा निशाना, 370 को लेकर दुनिया भर में अफवाह फैलाने का लगाया आरोप। हरियाणा में विधानसभा चुनाव के लिए 21 अक्टूबर को होगा मतदान, 24 अक्टूबर को होगी मतगणना। महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव को लेकर भाजपा ने जारी किया घोषणा पत्र, विधायक दामोदर सावरकर को भारत रत्न दिलाने का किया वादा। सिखों के शीर्ष संगठन के प्रमुख ने आरएसएस पर प्रतिबंध लगाने की रखी मांग, कहा देश को बांटने का काम करता है आरएसएस। कांग्रेस नेता कपिल सिब्बल ने प्रधानमंत्री मोदी पर कसा तंज, कहा अभिजीत बनर्जी को सुनिए और काम पर लग जाइए। हॉकी के दिग्गज खिलाड़ी संदीप सिंह अब राजनीति में आजमाएंगे किस्मत, हरियाणा विधानसभा चुनाव में बीजेपी के लिए दागेंगे पहला गोल। हॉकी स्टार संदीप सिंह को कुरुक्षेत्र की जनता से बड़ी उम्मीद, हरियाणा के पिहोवा निर्वाचन क्षेत्र से संदीप सिंह है भाजपा के उम्मीदवार। 24 घंटे के अंदर पीएमसी बैंक के तीन खाता धारकों की मौत, एक डॉक्टर ने भी डिप्रेशन में आकर की सुसाइड। भारतीय रेलवे ने रद्द की 236 से ज्यादा ट्रेनें, भारतीय रेलवे की आधिकारिक वेबसाइट पर देख सकते हैं ट्रेनों की लिस्ट। हरियाणा मेवात के पुन्हाना सीट पर कभी नहीं जीत सकी है भाजपा, इस बार भाजपा ने पुन्हाना सीट से नौक्षमा चौधरी को बनाया है उम्मीदवार। यूपी के एक स्कूल में सरस्वती वंदना के जगह बच्चों से जबरन कराई गई इस्लाम की प्रार्थना, हिंदू संगठन के नाराजगी के बाद प्रिंसिपल सस्पेंड। दहेज में रॉयल इनफील्ड बाइक नहीं मिलने पर पति का भड़का गुस्सा, तेज धारदार हथियार से पत्नी की काटी नाक, यूपी हाथरस की है घटना। ग्लोबल हंगर इंडेक्स मामले में भारत का प्रदर्शन खराब, पाकिस्तान बांग्लादेश से भी पिछड़ा भारत। नजरबंदी के बाद सामने आया पूर्व सीएम उमर अब्दुल्ला का फोटो, आर्टिकल 370 हटाए जाने के बाद नजरबंद किए गए थे उमर अब्दुल्ला। पश्चिम बंगाल के राज्यपाल जगदीप धनखड़ का छलका दर्द, कहा ममता बनर्जी के द्वारा कराए गए दुर्गा पूजा प्रोग्राम में हुआ मेरा अपमान। राहुल गांधी ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की जेब कतरे से कराई तुलना, कहा ध्यान भटकाने में माहिर है मोदी। पूर्व कैबिनेट मंत्री पीसी शर्मा ने सूबे की सड़कों को लेकर बीजेपी पर कसा तंज, कहा बीजेपी नेता के गाल और सड़क के गड्ढे दोनों कमाल के हैं। डेंगू के मरीजों को देखने पहुंचे मंत्री अश्विनी चौबे पर दो युवकों ने फेंकी स्याही, गुस्से में दिखे मंत्री अश्विनी चौबे। bhagalpur में पुलिस और अपराधी के गठजोड़ का हुआ खुलासा, मामले में दो दरोगा समेत एक एसआई सस्पेंड।
अपहरणकर्ताओं से bhagalpur जोगसर थाना पुलिस की हुई थी पैसों की डील, रुपये नहीं मिलने पर पुलिस ने रचा फर्जी गोलीबारी का साजिश। जमुई सिकंदरा के युवक का 13 अक्टूबर को हुआ था अपहरण, जोगसर थाना पुलिस को जानकारी मिलने के बाद भी एक दिन बाद की कार्रवाई। पूरे मामले पर डीआईजी विकास वैभव ने संज्ञान लेते हुए दिए थे जांच के आदेश। सीसीटीवी फुटेज में तेरह गुंडों के साथ श्रीराम अपार्टमेंट में दिखे जोगसर पुलिस। डेंगू के कहर से bhagalpur बदहाल, शहर में सफाई व्यवस्था पर उठे कई सवाल। मायागंज अस्पताल में डेंगू के मरीजों का नहीं हो रहा है सही से इलाज। बहरहाल इस बुलेटिन में इतना ही। आप बने रहिए SILK TV के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।